हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग। मेरा नाम नबील है। AirPods Pro मैंने फाइनली लिया है। एयरपॉड्स 2 जो है मैं यूज़ करता हूँ हमेशा से, लेकिन अभी एप्पल ने कुछ नए फीचर्स लेके आया है AirPods Pro के अंदर ही उसको दिया है, जैसे स्पेशल ऑडियो वगैरह। और कुछ लोगों को प्रॉब्लम भी आ रही है कि क्रैकिंग साउंड आता है, ये आता है, वो आता है। तो ये सब चीज़ें सॉल्व करने के लिए और उसको चेक करने के लिए मैंने AirPods Pro जो है वो ख़रीद लिया है, वो मंगा लिया है। और ये मैंने लिया है cellbuddy से। cellbuddy से इसलिए लिया, सबसे बड़ा रीज़न है कि मुझे डिस्काउंट काफ़ी अच्छा मिला, 21,900 रुपीज़ में मिला, जो कि Amazon और फ्लिपकार्ट से कम है। और सबसे बड़ी बात, Amazon फ्लिपकार्ट पे अभी अवेलेबल नहीं है, तो इन लोगों के पास काफ़ी ज़्यादा स्टॉक था तो मैंने वहाँ से खरीद लिया। इसका लिंक जो है बाइंग वाला वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यहाँ पे ये वीडियो जो है दोस्तों, इसमें अनबॉक्सिंग करके आपको बताने वाली जो है कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन अनबॉक्सिंग के बाद का प्रोसीजर मैं आपको बताना चाहता हूँ जो आपको जनरली कहीं देखने नहीं मिलता। देखिए, जो एयरपॉड्स होते हैं वो एप्पल के दूसरे प्रोडक्ट्स की तरह उनकी warranty शुरू नहीं होती। जैसे अगर आपके पास आईपैड है, आपके पास मैकबुक है, आईफोन है, उसको जैसे ही आप एक्टिवेट करते हो, ऑन करते हो, वाईफाई से कनेक्ट करते हो, तो उसकी warranty वहाँ पे शुरू हो जाती है। लेकिन एयरपॉड्स की warranty वहाँ पे शुरू नहीं हो जाती, तो आपको मैनुअली उसको शुरू करना पड़ता है, वरना आपको एप्पल की कोई भी warranty नहीं मिलेगी। तो इस पर warranty है या नहीं, और इसकी मैनुअली warranty हम लोग कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं, और 2 साल तक की आपको warranty कैसे मिल सकती है फ्री ऑफ कॉस्ट, उसका भी जुगाड़ जो है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ EarnKaro के बारे में। EarnKaro एक बहुत ज़बरदस्त एप्लीकेशन है जिसमें सारे बड़े बड़े सेलर्स हैं, जैसे Amazon है, फ्लिपकार्ट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है मेरा अर्निंग जो मैंने EarnKaro से किया है। आप भी इस तरीके की अर्निंग कर सकते हैं। आपको क्या करना है, सिंपली EarnKaro download कर लेना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से। वहाँ पे Amazon पे आप जा सकते हैं, फ्लिपकार्ट पे जा सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे Amazon पे आ गए तो यहाँ पे आपको कोई भी प्रोडक्ट शेयर करना है अपने फ्रेंड्स या फैमिली को, तो यहाँ से वो प्रोडक्ट को चूज़ कर लीजिए और यहाँ पे शेयर now directly WhatsApp पे कर सकते हैं, या शेयर का बटन बीच में दबा के आप अपने फ्रेंड्स या फैमिली मेम्बर को किसी भी सोशल मीडिया के जरिए से, SMS के जरिए से भी उस लिंक को शेयर कर सकते हैं। जब भी वो आपके बनाए हुए लिंक से शॉपिंग करेंगे तो आपको आपके EarnKaro के वॉलेट में मिल जाएगी आपकी अर्निंग, जो आप विड्रॉ कर सकते हैं डायरेक्टली अपने बैंक अकाउंट में। तो देर मत कीजिए दोस्तों, इस लॉकडाउन का पूरा फायदा उठाइए, घर बैठे जो है EarnKaro से अनलिमिटेड कैशबैक कमाइए। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, चेकआउट जरूर कीजिए। तो गाइज ये है हमारे AirPods Pro का बॉक्स। यहाँ पे AirPods 2 रखा हुआ है विथ वायरलेस चार्जिंग केस। जिस पे वायरलेस चार्जिंग केस होता है उसमें यहाँ पे आपको लाइट देखने मिलेगी, और जिसमें वायरलेस चार्जिंग केस नहीं होता है उसके लाइट अंदर होती है चार्जिंग वाली। तो ये बात का ध्यान रखिए। AirPods 2 के अंदर भी दो टाइप आते हैं। तो ये AirPods Pro है, बैक साइड पे लिखा है AirPods Pro with wireless charging case, और इसके बारे में दूसरी लैंग्वेज वगैरह में भी लिखा हुआ है। बाकी टिपिकल एप्पल फैशन में ये बॉक्स है। यहाँ पे पुल टैब है जिसको हम अभी करेंगे पुल और इसको अपने केस में से बाहर निकाल देंगे। इस तरीके से आपको जो है प्लास्टिक फाड़ देना है, आपको कोई भी जो है छुरी वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। और ये आराम से ये बाहर आ गया है। यहाँ पे design by Apple in California देखने मिलेगा। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताता हूँ कि आपको यहाँ पे कोई भी एप्पल स्टिकर्स देखने नहीं मिलते। एयरपॉड्स के बॉक्स में कभी भी एप्पल स्टिकर देखने नहीं मिलते, तो झगड़ा मत करना किसी दुकान वाले से, एप्पल स्टोर वाले से या cellbuddy वाले से भी या Amazon फ्लिपकार्ट से कि हमको एप्पल स्टिकर नहीं मिले। एप्पल स्टिकर आपको मिलेगा तो आपके आईफोन के साथ मिलेगा, मैकबुक के साथ मिलेगा, आईपैड के साथ मिलेगा। तो यहाँ पे AirPods Pro जो है हमारा वो इस तरीके से है, ब्यूटीफुल। यहाँ पे हम इसको साइड में रख देते हैं इस तरीके से। यहाँ पे इसका कवर निकालते हैं, अंदर आपको देखने मिलता है ये चार्जिंग केबल जो कि एक लाइटनिंग केबल है, और दूसरा है USB-C वाला पोर्ट। तो अगर आपके पास प्रो वाले जो आईफोन से लेटेस्ट वाले वो नहीं है तो फिर जुगाड़ कर लेना एक PD charger का। यहाँ पे ईयरबड्स दिए हुए हैं जो आपको अगर आपके कान का शेप थोड़ा अलग है, छोटा बड़ा है, तो उसके हिसाब से आप इसको सेट कर सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों ये हमारे AirPods Pro है, इसको हम लोग जो है इस प्लास्टिक में से बाहर निकाल लेते हैं, इस प्लास्टिक को साइड में रख देते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना प्यारा और कितना क्यूट सा ये AirPods Pro है। और AirPods Pro जो है ये पेबल लाइक शेप है। हम शेप और साइज़ और ये सब चीज़ों के बारे में बात नहीं करने वाले हैं। यहाँ पे हमारे AirPods Pro है जो काफ़ी खूबसूरत दिखते हैं, काफ़ी मॉडर्न दिखते हैं अंदर। और जैसे ही मैंने इसका यहाँ पे लिड ओपन किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं खूबसूरत सा एनिमेशन आपको देखने मिल रहा है जो कि बताता है कि हमारे AirPods Pro है। बस यहाँ पे कनेक्ट करके टैप कर दीजिए और बहुत ही ब्यूटीफुली आपके AirPods Pro जो है यहाँ पे कनेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे मीडिया कंट्रोल का ऑप्शन जो कुछ इसके अंदर है वो सब यहाँ पे आपको दिखा रहा है। नॉइस कैंसलेशन वाला ऑप्शन है वो किस तरीके से आपको यूज़ करना है वो भी सब यहाँ पे साफ तौर पे आपको नज़र आ जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों आपके AirPods Pro की जो बैटरी है वो यहाँ पे देखने मिलेगी इस तरीके से, जो कि AirPods 2 में भी देखने मिलती है। तो उसमें कोई स्पेशल चीज़ नहीं है, बट बता रहा हूँ मैं आपको किस तरीके से आपको देखने मिलती है। एयरपॉड्स को बाहर निकाल के मैंने रख दिया आप साइड में, और लिड का जो ऊपरी हिस्सा है यहाँ पे भी इसके लिखा होता है सीरियल नंबर। तो बॉक्स के बाहर भी सीरियल नंबर होता है, अंदर भी होता है। दोनों को मैच करके देख लेना एक बार कि जो बॉक्स है और जो एयरपॉड्स है वो दोनों एक जैसे है या नहीं है। मैंने अपने AirPods Pro जो है दोस्तों वो अपने कानों में पहन लिया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं सिंबल जो है AirPods Pro का वो अलग आता है, AirPods 2 का जो है अलग आता है। तो ये जो है काफ़ी एक ब्यूटीफुल टच लगता है आपको। और यहाँ पे आपको ये वाला फीचर देखने मिलता है जहाँ पे आपको नॉइस कैंसलेशन वाला ऑप्शन है, यानी कि एक्सटर्नल जो नॉइस है वो कैंसिल हो जाती है। इसको ऑफ कर सकते हो या फिर आप रख सकते हो इसको ट्रांसपेरेंसी मोड में। आप जब ट्रांसपेरेंसी मोड में रखोगे तो बाहर की जो एम्बिएंट नॉइस है जितनी भी वो आपको ऐसी आएगी जैसे आपने कान में कुछ नहीं पहना होगा। अगर ऑफ रखते हो तो ये पैसिव नॉइस कैंसलेशन मोड में चला जाता है, यानी कि आपके जो एयरपॉड्स के ईयरबड्स है, ये वाले जो रबर के टिप्स है, ये आपको नॉइस कैंसलेशन प्रोवाइड करते हैं। और नॉइस कैंसलेशन पे अगर आप जाते हो तो यहाँ पे आपके एयरपॉड जो है कम्प्लीटली एक्सटर्नल जो साउंड है उसको कट कर देते हैं। AirPods Pro के अंदर जो आपको ये ग्रिल्स नज़र आ रहे हैं दोस्तों, ये ग्रिल्स के अंदर माइक्रोफोन भी दिया है एक्सटर्नल फेसिंग एप्पल ने, जिसकी मदद से ये नॉइस कैंसलेशन और ट्रांसपेरेंसी प्रोवाइड करता है। आपको नॉइस कैंसलेशन करने के टाइम पे कंप्लीटली एक्सटर्नल साउंड कट कर देता है, और जब नॉइस कैंसलेशन ऑफ करते हुए या ट्रांसपेरेंसी मोड में चले जाते हो उस टाइम पे बाहर का जो साउंड है वो आपको आपके कान में प्रोवाइड करता है इस तरीके से कि आपको लगेगा आपने कुछ पहना ही नहीं है। दोस्तों अनबॉक्सिंग और सेटअप वगैरह तो आपने देख लिया, बॉक्स में क्या कुछ आपको देखने मिलता है वो देख लिया, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे है कि इसकी warranty जो है वो आप चेक कैसे कर सकते हो और इसकी warranty आप एक्टिवेट कैसे कर सकते हो। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग बताया कि आईफोन की, मैकबुक की, आईपैड की इसकी जो warranty होती है ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाती है जैसे आप वाईफाई को कनेक्ट करते हो। लेकिन एयरपॉड्स जो आपके है उसकी warranty उस तरीके से स्टार्ट नहीं होती, उसको आपको मैनुअली स्टार्ट करना पड़ता है। और ये बताऊंगा दोस्तों आपको इसी टाइम पे कि किस तरीके से आप एडिशनल 1 ईयर की warranty यानी कि टोटल 1 ईयर की warranty या 1.5 ईयर की warranty जो है टोटल पे किस तरीके से ले सकती है। ट्रिक है छोटी सी, एक लूप होल है एप्पल के सिस्टम में जो मैं आपको बताने वाला हूँ, इसका फ़ायदा उठा सकते हैं जब तक कि एप्पल इसको ठीक ना करे। और ये वीडियो के जरिए से अगर एप्पल तक मैसेज जा रहा है और इसको ठीक करना चाहते हैं तो ठीक कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पर मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आपको करना है। यहाँ पे आप कंप्यूटर का इस्तेमाल कर सकते हो, चाहे आप अपने फ़ोन का इस्तेमाल कर सकते हो, बस आपके पास एक ब्राउज़र होना चाहिए, वेब ब्राउज़र कोई भी हो सकता है। तो यहाँ पे अपने मैकबुक के ऊपर मैं सफारी में ओपन करूँगा checkcoverage.apple.com। checkcoverage.apple.com जो है ये एप्पल का खुद का वेबसाइट है और यहाँ पे आपको आपका सीरियल नंबर डालना है जो आपके एयरपॉड्स के बॉक्स पे भी आपको देखने मिलेगा और लिड के अंदर भी मैंने आपको बताया था कि वहाँ पे भी मौजूद है। तो यहाँ पे हम लोग सीरियल नंबर टाइप कर लेते हैं। सबसे पहले अपना सीरियल नंबर टाइप करने के बाद यहाँ पे आपको ये जो कोड नजर आ रहा है ये भी टाइप करना है और नीचे जाकर क्लिक करना है कंटिन्यू पे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद अब दोस्तों यहाँ पे गौर से देखिए, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि परचेज डेट not validated, हमारा सीरियल नंबर है, AirPods Pro है। तो क्या ये चीज़ cellbuddy की गलती है या एप्पल स्टोर से अगर आप लेंगे तो क्या ये एप्पल स्टोर की गलती है? नहीं, इसका तरीका जो है ये आपको पता होना चाहिए कि किस तरीके से warranty आप शुरू कर सकते हैं। अगर आपके पास भी एयरपॉड्स है और आप जाके चेक करेंगे तो शायद आपने उसकी warranty स्टार्ट की नहीं है, डायरेक्टली यूज़ करना शुरू कर दिया, warranty स्टार्ट नहीं किया, तो warranty उसकी स्टार्ट करना बहुत ज़रूरी है। तो आइए अब आपको बताता हूँ किस तरीके से आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे परचेज डेट not validated लिखा हुआ है, इसके नीचे लिखा है अपडेट परचेज डेट, इस पर आप कर लीजिए क्लिक। क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोस्तों आप जिस किसी डिवाइस पे हो, अगर उस पर टच आईडी है तो टच आईडी आपको लगाना है, अगर फेस आईडी है तो फेस आईडी लगाना है, और अगर कुछ भी नहीं है, जैसे कोई मैकबुक के अंदर टच आईडी फेस आईडी दोनों नहीं है, तो वहाँ पे आप अपना पासकोड एंटर कर सकते हैं। जनरली आप आईफोन पे या आईपैड पे करेंगे तो यहाँ पे टच आईडी या फेस आईडी लगा पाएंगे। तो यहाँ पे हमको टच आईडी लगा देते हैं। इस पर टच आईडी लगाने के बाद यहाँ पे ये साइन इन हो जाएगा। यहाँ पे टच आईडी क्यों लगाया हमने? क्योंकि हमको अपने एप्पल आईडी से यहाँ पे करना है साइन इन। जब हम साइन इन करेंगे तो ये जो प्रोडक्ट है इसकी warranty हमारे एप्पल आईडी से जुड़ जाएगी। अब यहाँ पे देख सकते हैं आप कि we are unable to validate your products purchase date लिखा हुआ है। क्यों लिखा हुआ है? क्योंकि उनके पास कोई है ही नहीं इसके बारे में नॉलेज कि कब इसको आपने एक्टिवेट किया। अब यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, सपोज आपने इसको लिया और उसके बाद 2-3 महीने 6 महीने तक इस्तेमाल किया, उसके बाद भी जाएंगे आप और जब कभी इस वेबसाइट पे जाके प्रोसीजर फॉलो करेंगे और यहाँ पे जब आप इस वेबसाइट पे जाते हो उस टाइम की डेट भी डाल देते हो तो आपकी warranty वहीं से शुरू हो जाएगी। अगर 6 महीने आपने यूज़ कर चुके हो और फिर से आप यहाँ पे डेट डालते हो तो warranty वहाँ से शुरू होगी, यानी कि टोटल आपको 1.5 साल की warranty मिल जाएगी। 8 महीने के बाद करते हो तो 1 साल 8 महीने की मिल जाएगी, और आप 11वें महीने में भी करते हो तो आपको जो है एडिशनल 1 ईयर की warranty मिल जाएगी। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, डेट आपने पिक कर लिया, कंटिन्यू पे क्लिक किया और आपकी warranty जो है आपके एयरपॉड्स की रजिस्टर हो जाएगी। तो बस यही था दोस्तों आज का वीडियो, जहाँ पे मैंने ये cellbuddy से लिए हुए AirPods Pro की unboxing. Brand new AirPods Pro है, इसमें कोई टेंशन लेने वाली बात या ऐसी कोई बात नहीं है। 21,900 में मैंने इसको परचेस किया है। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके डायरेक्टली उनके वेबसाइट से परचेस कर सकते हो और अपने घर पे उसको मंगवा सकते हो। Amazon Flipkart पे अभी फ़िलहाल अवेलेबल नहीं है, और अगर अवेलेबल होगा तो इससे ज़्यादा प्राइस में ही आपको मोस्ट प्रॉब्ली देखने को वहाँ पे मिलेगा। और warranty भी किस तरीके से आप क्लेम कर सकते हो ये भी मैंने आपको इस वीडियो में समझा दिया। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो उसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.